महादेव सभी को, आप सभी का स्वागत करते हैं एक और वीडियो में। तो जैसे कि थंबनेल आपने देखा, अगर सच में ये एक टॉपिक है बहुत से लोगों के मन में है। पहली चीज़ तो ये कि ये वीडियो ऐसा है कि मतलब गाड़ी कैसे खरीदें, किसी के मन में आता है ना कि गाड़ी खरीदने की पूरी प्रोसेस क्या होती है, क्योंकि अब जिनके पास कैश है वो तो ले लेंगे, पर जिनके पास पैसे नहीं है वो कैसे लेंगे। तो ये कंप्लीट वीडियो सबके लिए है कि गाड़ी कैसे खरीदें, गाड़ी खरीदते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए, गाड़ी खरीदते समय क्या चाहिए, क्या पेपर वर्क होंगे, क्या नहीं होंगे, तो सारा कुछ मतलब इस वीडियो के अंदर कंप्लीट आपको मिलने वाला है कि गाड़ी खरीदने कैसे जाएं और गाड़ी पहले चेक कैसे करनी है कि गाड़ी हमको अच्छी मिल रही है कि नहीं मिल रही है। अगर आप पिकअप खरीदते हैं, मैं तो पिकअप की बात करूंगा, ऑब्वियसली मेरा पिकअप का चैनल है और मैं पिकअप की ब्लॉगिंग करता हूं, तो बट ये सभी के लिए है क्योंकि जो भी गाड़ियाँ आती है वो उड़ा के नहीं आती, रोड से चला के लेके आया जाता है, जो भी कमर्शियल व्हीकल है, मतलब कमर्शियल गाड़ियाँ हैं। तो ये भी बताऊंगा आपको कि आपको सही गाड़ी कैसे मिलेगी, क्योंकि जो रोड से चला के लेके आते हैं ना वो गाड़ी लड़ जाती है, महिंद्रा की और टाटा की कोई भी हंड्रेड परसेंट कोई ना कोई गाड़ी लड़ी ही होती ही होती है। फिर उसको डेंटिंग कराया जाता है, बना के वो वापस हम लोग को चिपका दिया जाता है। तो कैसे पकड़ें हम कि मतलब ये गाड़ी लड़ी हुई है, बनाई गई है, इन सारे मतलब इन सारे टॉपिक्स के ऊपर हम आप आज बात करने वाले हैं आप सभी से कि कैसे कैसे क्या होता है। पहला, अगर आप गाड़ी लेने की प्लान कर रहे हैं, पहली चीज़ तो प्लानिंग ठीक है, लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा। पहला, आप धंधे में पहले से हैं तो ठीक है, नहीं है तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप पहले गाड़ी पे दूसरे के साथ जाएं, गाड़ी सीखें। गाड़ी सीखने से पहले ही आप अपना ड्राइविंग लाइसेंस जो है वो डाल दें, ताकि गाड़ी सीखते सीखते आपका कम्प्लीटली ड्राइविंग लाइसेंस बन जाए। ये हो गया। तो आप जब धंधे में आना चाहते हैं तो ये पहले कर लें कि आप रास्ता देख लें, लोगों के साथ रह के जान लें क्या होता है, कैसे क्या बचत है, ये आपको पता चल जाएगा। और उसके बाद अब गाड़ी का पेपर वर्क क्या होगा कि मतलब गाड़ी लेने जा रहे हैं तो हमको क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए और क्या क्या कितना लोन पास होता है, कितना पैसा चाहिए। तो गाड़ी लेने के लिए पहले आपको मिनिमम जो है आ, तकरीबन दो से तीन लाख रुपए पकड़ के चलिए। इस टाइम पे तो चार लाख, साढ़े तीन से चार लाख इस टाइम इस मतलब जिस गाड़ी में मैं बैठा हूँ, ये मेरी महिंद्रा की बोलेरो पिकअप है वन पॉइंट थ्री टी, ठीक है। ये लेने के लिए इस टाइम पे आपको कम से कम तीन से साढ़े मतलब साढ़े तीन से चार लाख रुपए रख के चलना पड़ेगा। कितना भी कम डाउन पेमेंट आप देंगे और ढाई लाख रुपए कम से कम, क्योंकि जो भी आपकी फंडिंग होगी वो बीस परसेंट होगी। गाड़ी की कीमत इस टाइम पे साढ़े नौ लाख रुपए है। साढ़े नौ लाख का आप बीस परसेंट निकालेंगे तो दो लाख मतलब अस्सी हज़ार ये पकड़ लीजिए, और मतलब पाँच पच्चीस ये पकड़ लीजिए, तो वही पकड़ लीजिए दो लाख रुपए आपको एजेंसी में जमा करना पड़ेगा। अब बाकी आपका सात लाख बीस हज़ार और सात लाख के आसपास आपका लोन जो होगा वो होगा।
तो इतना हो गई फंडिंग की बात। अब इसमें आपको रजिस्ट्रेशन चार्ज आपको देना पड़ता है, क्योंकि गाड़ी नौ लाख पचास हज़ार में ऑन रोड हो जाती है, ठीक है। तो ऑन रोड पे गाड़ी फाइनेंस नहीं होती है, पहली चीज़ कि आपका जो भी गाड़ी का एक शोरूम प्राइस है उस पर ये फाइनेंस होगी। तो अगर इसकी इस एक शोरूम प्राइस अगर आठ लाख रुपये, अरे नौ लाख रुपए है इस टाइम पे, पचास हज़ार रुपये मान लीजिए आपका रजिस्ट्रेशन और इंश्योरेंस हो जाता है, तो नौ लाख का अट्ठा एक लाख अस्सी हज़ार बीस परसेंट पे फंडिंग होती है तब, तीस पे होती है तो वही समझ लीजिए नौ तरीका सत्ताईस, दो लाख सत्तर हज़ार रुपये आपको भरना है, बाकी का वो जो है बैंक लोन दे देगी। ये लोन का हो गया कि इतना रेशियो आप पकड़ के चलिए तब जाके आपकी गाड़ी का वो होगा फाइनेंस, तो इतना लोन आपका बनेगा। और पहली चीज़, आप जब लोन लेने जा रहे हो आप बहुत बारीकी से गाड़ी हड़बड़ी में बिल्कुल ना खरीदें, पहले एनालिसिस करें कि कौन सी गाड़ी अच्छी है कौन सी गाड़ी नहीं है, आपको गाड़ी पसंद आ जाती है उसके बाद आप पहले अपना लोन के लिए अप्लाई कर दें कि गाड़ी इतना है, किसी भी एजेंसी से एक अपना कोटेशन मांग ले, उस कोटेशन को बैंक में दे दे। और बैंक का डॉक्यूमेंट क्या क्या मांगेगा बैंक आपसे, आधार कार्ड, पैन कार्ड और जीएसटी। लोन बराबर मतलब अच्छे से कम फाइनेंस में मिलेगा उसके लिए बता रहा हूँ। जीएसटी, इनकम टैक्स रिटर्न कम से कम दो से तीन साल का आपका रिटर्न होना चाहिए, आ, जो कि मतलब आप किसी भी ईयर में लें, एक दो साल का रिटर्न मिल जाए, उन्नीस बीस, बीस इक्कीस बाईस तेईस, दो से तीन साल का इनकम टैक्स रिटर्न फाइल होनी चाहिए वो। उसके बाद वो सारी चीज़ें, और आपको एड्रेस प्रूफ में या तो लाइट बिल लेंगे या तो आपके खेत की जो होती है वो खतौनी होती है गांव में जो कि मिलता है, खसरा खतौनी बोलते हैं वो, तो वो ले लें। और वो ले लें नहीं, वो मांगेंगे या तो लाइट बिल, अगर आप अर्बन एरिया में रहते हैं, सिटी में रहते हैं तो आपसे लाइट बिल मांगी जाएगी, अगर आप गांव में रहते हैं तो आपके खेत का जो है खतौनी मांगा जाएगा। आधार, पेन और बता दिया जीएसटी, आईटीआर और उसके बाद खेत की खतौनी, इतनी चीज़ देंगे तो आपको इजीली लोन मिल जाएगा। क्योंकि जिनके पास कुछ नहीं है तो उनको लोन तो मिलना मुश्किल है, क्योंकि बैंक लोन देती नहीं है, इतनी आसानी से लोन किसी को नहीं दे देगी। तो ये सारी चीज़ें होंगी तो आपको आसानी से, बहुत आसानी से आप अप्लाई करेंगे, लोन मिल जाएगा। ये हो गया लोन। अब लोन आपका फंडिंग आपका पास हो गया, आपके पास पैसा हो गया, तो अब आपको गाड़ी का रेट पता करना है। ऐसा नहीं कि एक ही एजेंसी में जाइए, दो से तीन एजेंसी में आप जाके नेगोशिएट करिए कि यहाँ पे कितने रेट की है, यहाँ पे कितने, क्योंकि अपने को बिजनेस करना, अपने को पैसा बचाना है। पिकअप के लिए बता रहा हूँ, बाकी आप नॉर्मल वो सब गाड़ियाँ लेते हैं वो भी हर चीज़ में बार्गेनिंग देखिए होती है। तो ये चीज़ें हो गई, तो आप बार्गेनिंग कर लीजिए, फिर आपका लोन पास हो जाएगा। जहाँ से पास होगा फिर आपको बैंक do काट के देगी, ईजिली आपकी गाड़ी मिल जाएगी। और दूसरी चीज़ जो मैं बता रहा था कि अब पता कैसे करें कि मेरी गाड़ी जो है लड़ी भिड़ी या कुछ नहीं है, बहुत अच्छे से है, तो वो बताने के लिए मैं अब गाड़ी के बाहर चलता हूँ, फिर बताता हूँ आपको। तो देखिए गाड़ी लड़ी भिड़ी ना हो उसको पता करने के लिए हमको ये हमारा हाथ और ये गाड़ी का तो इसको हम ना ये ऐसे ऐसे हाथ से करेंगे ना तो ये बहुत देखिए सॉफ्ट और वो रहेगा। गाड़ी लड़ी भिड़ी होगी ना तो पेंट किया होगा तो खुरदुरा मतलब हाथ से लगेगा कि हाँ पेंट किया हुआ है। तो ऐसे हम गाड़ी को चारों तरफ से अपने हाथ से जो है ऐसे चेक करेंगे कि कहीं गाड़ी लड़ी नहीं, कहीं और उसको ध्यान से देखे, पचका उचका नहीं, चेचिस वेचिस देख ले, अंदर का खोल के आप देख सकते हैं। तो ये गाड़ी पता करने का तरीका हो गया कि गाड़ी मतलब लेते टाइम पे आपको ये दिक्कत ना हो कि गाड़ी आपको लड़ा हुआ या ऐसा वैसा गाड़ी आपको चिपका दें, ठीक है। तो चलिए अब गाड़ी के अंदर चलते हैं, फिर बात करते हैं। तो गुरु हमने आपको बता दिया कि अब गाड़ी को चेक कैसे करें कि मतलब आ, क्या बोलते हैं, गाड़ी कहीं से ठोकी नहीं है, लड़ी भिड़ी या कुछ, बहुत ईजी है पता करना। तो ये आपको बता ही दिया। और इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाई है कि गाड़ी तो ले लिए अब क्या करें, क्योंकि देखो माइंड में मेरे धीरे धीरे चीज़ें आती हैं। मैं एक नया बिगिनर हूँ, यूट्यूब पे अभी आया हूँ, बट सारी इन्फॉर्मेशन आपको गाड़ी से रिलेटेड मैं दे दूँगा कि आपको जितनी भी जानकारी चाहिए गाड़ी से रिलेटेड, नए हैं आप, पुराने हैं आप, धंधे में भाड़ा कैसे मिलेगा, गाड़ी कैसे चलानी है, कहाँ से चलाऊँ, नहीं चल रही है तो क्या करें, मैं सब कुछ बता दूंगा, क्योंकि अभी मंदी है और अभी मेरी गाड़ी चल रही है, तो वो कैसे है वो सब आगे आपको बताऊंगा। मेरी इन्फॉर्मेशन वीडियो बहुत दिन से नहीं आ रही थी, बट अब आ रही है। आज घर पे आया हूँ तो बना लिया। तो यही है एक छोटी सी जानकारी आप सबके लिए कि गाड़ी लेने की सोच रहे हैं तो इस वीडियो को पहले देख लें, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी भाई क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, लोन मिलेगा कि नहीं मिलेगा, लोन कैसे मिलेगा। और लोन, हाँ एक चीज़ मैं बता देता हूँ, बताते बताते याद आ गया कि लोन जब भी आप कोशिश करें सरकारी बैंक से लें, कम ब्याज पड़ेगा। लोन के लिए भी एक जगह अप्लाई ना करें, दो से तीन जगह आप देख लें जहाँ पे इजीली मिल जाता है और कम इंटरेस्ट में मिले वहाँ पे लें, क्योंकि अपने को भाई बिजनेस करना है तो समझ रहे हैं। तो ये था एक छोटा सा वीडियो आप सभी के लिए। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप सबको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो, इससे आपने कुछ सीखा हो तो कमेंट करके ज़रूर बता दें और वीडियो को लाइक भी कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें, अपने छोटे भाई पे प्यार बनाएं। आ, मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। लेता हूँ अलविदा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।